Hello friends, welcome to my channel English Fluency Quest. My name is Sushma Shekhawat और आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक फिर से यूनिक स्ट्रक्चर जिसको आप अपने डेली स्ट्रक्चर में यूज़ कर सकते हैं, जिसके सेंटेंसेस हैं। तुम पूरी रात बाहर रह सकते हो, उन्हें क्या? मैं कहीं भी बीच में फंस जाऊँ, तुम्हें क्या? तुम हर रात पिज़्ज़ा खाओ, मुझे क्या? तुम दोपहर तक सो, मुझे क्या? मैं लेट हो जाऊँ, तुम्हें क्या? ये सेंटेंसेस हम बहुत कॉमनली बोलते हैं जब हमें किसी की किसी रेगुलर एक्शन से या फिर किसी और चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता, हम उसको अनदेखा कर देते हैं या फिर कोई अटेंशन ही नहीं पे करते हैं, तब इन स्ट्रक्चर को यूज़ करेंगे। स्ट्रक्चर का नाम है फॉर ऑल समबडी केयर और केयर्स। समबडी की जगह कोई भी सब्जेक्ट आ सकता है, I, you, we, they, he, she या फिर कोई भी name. Okay, for all subject care और केयर्स, then आपका सेंटेंस। इसे आप सेंटेंस के एंड में भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, एग्जाम्पल देखते हैं। तुम अपने फ्री टाइम में जो चाहो कर सकते हो, मुझे क्या? तो इसे हम सिंपली बोल सकते हैं you can do whatever you want in your free time for all I care, और you can say for all I care you can do whatever you want in your free time. Next is हम हर रात पार्टी कर सकते हैं, उसे क्या? So for all she cares we can throw party every night. For all she cares we can throw a party every night, means organise कर सकते हैं। ओके, मतलब उसे हमारे पार्टी करने से क्या फ़र्क पड़ेगा, राइट? सो तुम हर दिन दोपहर तक सो सकते हो, मुझे क्या? तो इसको आप बोलेंगे for all I care you can sleep in until noon every day, और you can say you can sleep in until noon every day for all I care. Okay, so intonation का भी ध्यान रखना आप लोगों को। वो पूरे दिन बहस कर सकते हैं, मुझे क्या? इसको बोलेंगे for all I care they can argue all day, और you can say they can argue all day for all I care. Argue means होता है बहस करना। ओके, नेक्स्ट इज वह बिना अलविदा कहे एक अन्य देश जा सकता है, उसे क्या? सो इसे आप बोलेंगे for all she cares he can move to another country without saying goodbye. For all she cares he can move to another country without saying goodbye. मतलब अगर वो उसको बाय नहीं बोल गया तो भी उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मुझे क्या, वह अपने पैसे को बेकार की चीज़ों पर खर्च कर सकती है। For all I care, she can spend all her money on frivolous things. Or you can say, she can spend all her money on frivolous things for all I care. मुझे क्या, तुम हर रात को खाने में पिज़्ज़ा खा सकते हो? सो इसे आप बोलेंगे, you can eat pizza every night for dinner for all I care. Or you can say, for all I care, you can eat pizza every night for dinner. Okay, next is, मैं कहीं भी बीच में फंस जाऊं तुम्हें क्या, मतलब तुम्हें उससे क्या फ़र्क पड़ेगा? तो आप बोलेंगे for all you care I could be stranded in the middle of nowhere, और you can say I could be stranded in the middle of nowhere for all you care. Okay, तुम पूरी रात बाहर रह सकते हो, उन्हें क्या, मतलब उन्हें क्या फ़र्क पड़ेगा। So you can stay out all night for all they care, और you can say for all they care you can stay out all night. Now it's practice time. ये दोनों सेंटेंसेस आप लोगों के लिए हैं। मैं ट्रेन के लिए लेट हो सकता था, लेकिन तुम्हें क्या, इससे शादी करना चाहती है कर सकती है, हमें क्या। तो इन दोनों के आंसर आप लोग मुझे कमेंट्स में बताइए। आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो में अभी तक बने हुए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपके सपोर्ट से ही मुझे सपोर्ट मिलता है आगे वीडियोस बनाने के लिए। अगर आप ऐसे ही और स्ट्रक्चर सीखना चाहते हैं अपनी कन्वर्सेशंस के लिए तो आप मेरी पूरी प्लेलिस्ट देख सकते हैं। Thanks lot for watching. See you again in next video. Till then bye bye.